नरवर विकास खंड करैरा विधानसभा और पोहरी विधानसभा में बटा हुआ है। करैरा विधानसभा में 107 मतदान केंद्रों पर वोटिंग की जा रही है। पोहरी विधानसभा में 30 मतदान केंद्रों पर वोटिंग की जा रही है। महिलाओं में वोट डालने को लेकर काफी उत्साहित देखा गया। वहीं पोलिंग बूथों पर सुबह सात बजे से वोट डालने के लिए वोटरों की लंबी कतार लगी है। करैरा भाजपा प्रत्याशी रमेश खटीक ने पोहरी विधानसभा के मतदान केंद्र पर अपना वोट डाला। वहीं कांग्रेस प्रत्याशी प्रागी लाल जाटव ने करैरा विधानसभा के मतदान केंद्र पर अपना वोट डाला। करैरा भाजपा प्रत्याशी रमेश खटीक क्षेत्र में मतदान केंद्रों पर पहुंचे।